हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कार, भारत के महान ग्रंथों और काव्यों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें, तिलक कि ऐसे भारत का संपोन, सब्सक्राइब करें शवर हम दोगां का बाम स्थ ताम चारित हती पाहन बढ़र सरस अरुखती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुजत नबुचाए सबस्क्राइ वावर्ण सबस्क्राइ पूर्वजों कि विजाई भाव चत्रुप हमारे पूच्य पिताश्री महराज दश्रत ने जो देख विजय की थी उसके पश्चात आज पहली बार अवद की सेना तुम्हारे नित्रत्तु में विजय आत्रा पर निकल रही है हमारे पूर्वजों के कीर्थी अब तुम्हारे हाथ में है रास्ते में महर्शी बालमिकी का आशिरवात लेकर जाना जवन रुशी के आश्रम तक तुम्हारी सेना को इस प्रकार यात्रा करनी चाहिए जिससे लवणासुर को किसी प्रकार का संदेह न हो कि कोई युद्ध की इच्छा से उसकी ओर आ रहा है जवन मुने के आश्रम में पहुँचने के पश्चाथ आगे के लिए वो तुम्हारा मार्ग दर्शन स्वयम करेंगे और याद रखो सेना और सेवक को पर्याप्त धन देकर और मधूर भाशन से सदा प्रसन्न रखना चाहिए संतुष्ट और प्रसन्न रखे गए सेवक संकट काल में जहां साथ देने के लिए खड़े हो जाते हैं बहाँ प्राया मिकट संबंदी भी नहीं खड़े होते हैं इसलिए सेना और सेवक को संतुष्ट और प्रसन्न रखना चाहिए एक बात आओ पिताश्री ने एक बार मुझसे कहा था कि राजा को सदा सेना के आगे रहना चाहिए सेना उसका बहुत आदर करती है ये बात याद रखना जाओ विजरी भवभब कि मैं आपके आशिर्वात से विजय पाकर बहुत जल्दी लोटाऊंगा नहीं कि लवडा सुर ने उस देश का नाश कर रखा है अता तुम्हें वहां रहकर वहां की व्यवस्ता चीक करनी होगी जिससे वहां की प्रजा सुखी समृत और धर्मशील हो जाए कि जहां एक शुवाकू वंशियों का राज हो वहां की प्रजा का सर्वदाही कल्यान होना चाहिए कि अताह तुम्हें वही रहना होगा परन्तु मैं आपके बिना कैसे रह पाऊंगा देखो शत्रुग्न अब तुम भी मेरी तरह राजा हो प्रजा रंजन के लिए राजा को कितना बलिदान करना पड़ता है यह तुमने देखी लिया मुझे विश्वास है तुम्हारी प्रजा तुम्हें वहां से नहीं आने देगी और वही तुम्हारी असली जीत होती है माभवानी सदा तुम्हारा कल्यार करें जाओ माभवानी सब्सक्राइब माभवानी सब्सक्राइब माभवानी हर हर मादे हर हर मादे हर हर बादे मात्र हुं मिके उलाड लो सत्य की भादा लिये चलो सत्य में मुझे के कहो बार बार कहते रहो पीरों पढ़े चलो, पीरों पढ़े चलो, हर हर महादेव कहते पढ़े चलो जब जब हुई धरम की हानी हर ने नर्तन धारा सुजय वंशियों ने असरों को ढूंड ढूंड कर मारा मानुवता की रक्षा के हित है अव्यान हमारा नमें मुझे दिलाए हर हर महादेव का नारा सत्य की ध्वजा जुके नहीं सेन्य राम की रुके नहीं सत्य में मुझे ते कहो बार बार कहते रहो भीरो भड़े चलो भीरो भड़े चलो केहर महादे केथे बढ़े चलो मात्र भूनी के उलाड लो सत्य की ध्वजा लिये चलो सत्य में मुझे ते कहो बार बार कहते रहो बीरो बढ़े चलो हर महादेल बढ़े चलो बीरो बढ़े चलो बीरो बढ़े चलो ओन बिश्वानी देवत सहीतर दुरितावी परासुबा पावन परम उपनीत यहें बालमी की कोधाम रिप्सूतन की सेन्यने जहां कियो विश्राम आज रात यहीं विश्राम होगा सेना इसी वन में रहेगी सब के लिए उचित प्रभन किया जाए हम महारी शिवालमी की के आश्रम में जाते हैं जवाद गयां प्रणाम कुरुदेव कल्यांग भगवन वन देवी समय प्रसव पीड़ा से बहुत व्यति थे यदि थोड़ा सा जल अभी मंत्रित करके मिल जाता तो उन्हें बहुत शांती मिलती गौत मी मा आप चिंता न करें बस जन्म का समय अब आने ही वाला है भन लगन में बालकों का जन्म होगा मैंने कुंडली बना रखी है पुक्सनक्षत्र और लगन में सूर्य है जन्म से ही तेजस्वी होंगे मैं अभी जन अभी मंत्रित किये देता हूं लगन में अभी मिलती जन्म के अभी मैं उन्म का समय झाय झास कि मैं अभी मिलती जन्म पाद दिना जन्म का समय आना लगन झाल झाल यह जल वन देवी को पिला दीजिए संतान उत्पत्ति में कोई कश्ट नहीं होगा प्रणाम गुरुदेव कल्याण गुरुदेव आयोध्या के राजकमा शत्रुगन आश्रम की ओर आ रहे हैं उनके साथ सेना भी है आश्रम के चारो और सारे वन में सूर्य पताकाएं फैरा रही हैं सुन्दर अति सुन्दर आश्रम में वन देवी के पुत्रों का जन्द हो रहा है तो चारो और रजपताकाएं फैरा रही हैं धेरिनाध हो रहा है कितने शुब लक्षण है प्रभू आपकी लीला न्यारी है आपकी जय हो जय हो जय देव जी गुरुदेव राजकुमार शत्रुगन को अधर सहीत ले आओ जो आज्या गुरुदेव कुमार भगवान वालमिकी की ओर से आपका स्वागत है पाद और आर्ग स्रीकार करें अजय हो जाएफ लुरुदेव दोजय हो स्रीकार करें कि देवान वालमिकी 59 अवात है पाद गुरुदेव हो जाएफ अजय हो जाएफ जाएफ और तुम कि देवान वालमिक् से बांट है तो लो अ हुआ है हुआ है इस पैसी नहीं कर दो कर दो है कि कि कर दो कर दो कर दो कर दो कि मैं महाराज दशत का पुत्र शत्रुग्ल भगवान वालमीकी के चड़नों में प्रणाम करता हूँ कल्यान मस्तु कुमार्श द्रुहन आसन ग्रहन करो अयोध्या में सब कुशल मंगल तो है ना आपकी दया से कुशली राज्य में सर्वत्र कुशल मंगल है पूजेवर मैं महाराज श्री राम चंदर की आग्या से आपका आशीरवात पाने आया हूँ महरिश जवन बहुत से रिशी मुनियों को लेकर महाराज राम के पास अपनी रक्षार्ट सायता मांगने गए थे मधुरा का राजा लवन नाम का एक नर्भक्षी असुर है जो वो रिशी मुनियों को खा जाता है और कई प्रकार के कष्ट देता है महाराज ने उन्हें अभैदान देकर मुझे लवन शुर का संघार करने के लिए भेजा है उनकी आग्या थी कि मार्ग में आपका आश्रम आता है तो आपका आशिर्वाद ताप्त करके ही आगे जाओं हम महाराज राम के इस निरणे से अतिप्रसंद हुए है सुर्य वन्शियों ने सदार रिशी मुनियों और महात्माओं की रक्षा का शुब कारे किया है हमारा शिर्वाद है कि भगवान तुम्हे अपने वंश की परंपरा निभाने की शक्ति दे और सभलता प्रदान करें गुर्देव गुर्देव बन्देवी ने एक पुत्र को जन दिया है गुर्देव गुर्देव बंदेवी ने दो पुत्रों का जनम दिया है आपने इस दिन कहा था ना कि दो पुत्रों होंगे जुड़वा सो वो ही हुआ बहुत अच्छा हुआ वेर्व चुटels任 तो ने उन्हें देखा है नहीं का अच्छा एक इसा संयोग है कि अध्या का सूर्यवन्षी राज़कुमार यहां है और उसीzkिंप मैं दो सूरेवर्शी कुमारों ने हमारे आश्रम में जन्म लिया सूरेवर्शी कुमारों ने हाँ संयोग वश यह बालक सूरेवर्शी हैं उनके पिताह समय यहां नहीं है गौत मैं मा ने प्रातना की है कि आपके आश्रवाद से बालकों का जन्म बड़ी सुष्विधास हो गया है अब कृपा करें तो आकर बालकों का जातक संस्कार कर여 अच्छी बात है तुम लोग जाकर जातक संस्कार की तैयारिया करो कुमार हमारे मन में आपके लिए एक अद्भुत संकल पा रहा है आज्या करें गुरुते यह बालक सूर्य वंशी है उसनाते आप इन बालकों के चाचा भी लगते हैं इनके पिता इस समय यहां नहीं है पिता की अनुपस्थिती में चाचा के हाथ भी जातक संस्कार कराने का विधान है सो यदि आप मेरे साथ चल कर उन बालकों को आशिरवात दें तो उचित ही है आपके आज्या से ऐसा शुबकारे करना मेरा अहो भाग्य है अहो भाग्य तो उन बालकों का भी है जिनका चाचा आज योध्या का राजकुमार है और कल मधुरा का राजा होगा मेरा आशिरवाद आपके साथ है आईए बालकों कुम्ति शुद्वारार को अप्ने जया आँड़ा को आई तक तक संसकार को अपने स्वयम ही चल कर आए सूर्यवन्शियों के सागत में सूर्यद्वजा लहराए हाग्यवान का भाग्योदय कैसे संजोग मिलाए अब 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 कि अब अब गौत मीमा इन दोनों में सबसे पहले जन्म किसका हुआ तरभू यहीं अग्रच है अब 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 कुशा के अगर भाग को कुश और निम्न भाग को लव कहते हैं कुमार शत्रुगन आप इस बालक को अपनी गोद में लीजिए इस बालक का मारजन हमने कुश दुआरा किया है इसलिए इसका नाम कुश होगा कुमार शत्रुगन अब इस बालक को अपनी गोद में लीजिए इस बालक का मारजन हमने लव दुआरा किया है इसलिए इसका नाम लव होगा कुमार शत्रुगन अब चाचा होने के नाते इन दोनों को आशिरवात भी दीजी कि सूर्य वंश में जन लिया है भगवान तुम्हें अपने वंश की कीरती को और ज्वल करने की शक्ति प्रदान करें कि यहीं मेरा अशिवाद है कि मेरे पास इस समय देने के लिए यहीं बेटे इसे सुईकार करें कि यहीं मेरे इसे सुईकार करें कि यहीं मेरे भावन अमंगल हारी रभ हो सुधश रथ अजिरविहारी सीता राम चरीक अति पावन बधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि यकी प्यात बुझत न बुझाए कि यहीं झाल झाल